वापस लाने और हनुमान के संजीवणी परवत को पूरा उठा लाने वाला प्रसंग सभी जानते हैं। व्यद्सुशेन ने संजीवणी को चमकीली आभा और विचित्र गंध वाली बूटी बताया है। संजीवणी परवत आज भी श्रीलंका में मौजूद है। माना जाता है कि हनुमान जी ने इस पहाड को टुकडे करके इस शित्र विशेश में डाल दिया था यह चर्चित पहाड श्री लंका के पास उमा सला परवत के नाम से जाना जाता है श्रीलंका की खूबसूरत जगहों में से एक उनावटाना बीच इसी परवत के पास है श्रीलंका के दक्षिन समुद्री के नारे पर कई ऐसी जगहें हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि वहां हनुमान के लाए पहाड के गिरे टुकडे हैं इस जगह की आस बात ये कि जहां जहां ये टुकडे गिरे वहां वहां की जलवायू और मिट्टी बदल गई इन जगहों पर मिलने वाले पेड़ पौध है श्रीलंका के बाकी इलाकों में मिलने वाले पेड़ पौधों से काफी अलग हैं रूमा सला के बाद जो जगे सबसे अहम है वो है रीतिगाला हनुमान जब संजीवनी का पहाड उठा कर श्रीलंका पहुंचे तो उसका एक टुकडा रीतिगाला में गिरा रीतिगाला की खासियत है कि आज भी जो जड़ी बूटियां उगती है वो आसपास के इलाके से बिलकुल अलग है श्रीलंका के नुवारा एलिया शहर से करीब 10 किलोमीटर दूर हाका गाला गार्डन में हनुमान के लाइपाहार का दूसरा बड़ा हिस्सा गिरा इस जगे की भी मिट्टी और पेड़ पौधे अपने आसपास के इलाके से बिलकुल अलग है